कैसे हो आप? ईश्वर की कृपा से आप सब अपने अपने स्थानों पर कुशल मंगल हो गए। मैं लता शर्मा अपने चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आप देख सकते हैं ये मेरे पास जो है बेल्ट है जिसमें मैंने नेफा भी बना दिया है और डबल लहर में इस तरह से हम मैंने इसमें जो दोनों साइड से यहाँ पर जो है कट लगा दिया है और जहाँ पर मेरा हिप परफेक्ट है, हिप से मैंने एक्स्ट्रा जो है यहाँ से आप देख सकते हैं, हिप से एक्स्ट्रा कपड़ा मैंने दो इंच एक्स्ट्रा कपड़ा लिया हुआ है। यहाँ पर मैंने निशान लगा दिया है इस तरह से, इसमें कट लगा दिया है दोनों साइड। ये मेरी राइट साइड है तो मैंने राइट साइड में पॉकेट लगानी है। ये देखिए यहाँ पर मैंने इसमें इस तरह से निशान लगा दिया, ये मेरे पास एक्स्ट्रा कपड़ा है। अब मैं यहाँ पर जो पॉकेट लगाऊँगी, यहाँ से आप देख सकते हैं, ध्यान ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर आप कहीं भी या तो आप मिड पॉइंट में भी लगा सकते हैं, जिस तरह से इसमें तैयार जो है सात इंच है तो साढ़े तीन इंच पर भी आप निशान लगा सकते हो, चार इंच में चार इंच पर इस तरह से निशान लगाऊँगी। और यहाँ पर जो है सिर्फ पाँच इंच, यहाँ से मैंने देखिए इस तरह से निशान लगा दिया है, यहाँ से एक्स्ट्रा है मेरे पास ये कपड़ा। और यहाँ से जहाँ पर मेरा यहाँ से पाँच इंच आया वहाँ तक मैंने इस तरह से इसमें इस तरह से इसमें मैंने इसमें निशान लगा दिया। अब हम पॉकेट किस तरह से लगाएंगे, ये देखिए आप ध्यान से देखिएगा, मैंने कपड़ा लिया हुआ है, चौड़ाई में मेरे पास ये छः इंच है और लंबाई में साढ़े सात इंच है। तो मैं किस तरह से इसे लगाऊंगी, ये देखिए ये बहुत ही इजी तरीका है। ये देखिए यहाँ से मैंने इस तरह से रखा इसे और ये देखिए इस तरह से जहाँ पर मैंने निशान लगाया वहाँ पर रखा है और इसमें इस तरह से इसमें पलटी मारी है। और यहाँ से आप देख सकते हैं जहाँ पर हमारा निशान है, ये हमारा पाँच इंच का यहाँ पर निशान है उल्टी साइड में। अब हमने इसमें जो है कहाँ से सिलाई जो डालनी है, ये देखिए यहाँ से आधा इंच का यहाँ पर मार्जिन रख दिया है हमने और आधा इंच का यहाँ पर मार्जिन रख दिया है, यानी कि यहाँ पर हमारा आया पाँच इंच जहाँ पर आया, इसके ऊपर से हमने इसमें सिलाई डालनी है। कहाँ किस तरह से सिलाई डालनी है, इस तरह से इसमें आधा इंच की गैदरिंग इस तरह से रखनी है और यहाँ से भी इस तरह से हमने इसमें आधा इंच की गैदरिंग रखनी है। ये देखिए ये बहुत ही इजी तरीके से पॉकेट लगाने का तरीका है। अब मैं इसके ऊपर से इसी तरह से सेम सिलाई डालूंगी। आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने इसमें जैसे निशान लगाया वैसे ही बिल्कुल इसमें जो है सिलाई भी डाली हुई है। अब मैं हल्का सा बीच से इस तरह से कट लगाऊंगी इस तरह से और इसमें कैंची को इस तरह से ले जाऊंगी। और जिस तरह से हम गले में भी कपड़ा लगाते हैं नीचे साइड है देखिए यहाँ पर भी इस तरह से टुक लगाऊंगी और दूसरी साइड में भी इस तरह से इसमें अच्छे से टुक लगाऊँगी। अब हम क्या करेंगे इसमें, अब हम इसमें जो है यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर भी ऊपर से हम इस कपड़े के ऊपर से जो हम सिलाई लगाएँगे पूरे में, यहाँ पर भी दोनों साइड से सिलाई लगाएँगे। ओके, इस तरह से आप देख सकते हैं इसमें मैंने यहाँ से सिलाई इसलिए डाली ताकि हमारी पॉकेट बिल्कुल पक्की बैठ जाए, जल्दी से फटे नहीं। अब इसमें हम इस तरह से पलटी मारेंगे, ये देखिए इस तरह से ये हमने पलटी मार दी इसमें। मैंने आपको इसमें देखिए वाइट लगाया हुआ ताकि आपको दिखे ध्यान से। अब हमने क्या करना है इसमें, देखिए इस तरह से पलटी मारने से यहाँ पर हमारे पास आधा इंच की गैदरिंग थी, ये, ये देखिए बिल्कुल इजी तरीके से बाहर रह चुकी है। अब यहाँ से हम पूरे में राउंड में इस तरह से सिलाई डालेंगे पूरे में, यहाँ से देखिए यहाँ से इस तरह से, यहाँ पर भी आप चाहे तो इसमें ओवरलॉक भी कर सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल ये तो बहुत ही ईजी तरीके से मैंने आपको जेब लगाना सिखाई है। आप चाहे तो इसमें इस तरह से इसमें एक पलटी मारकर इस तरह से भी इसमें सिलाई डाल सकते हैं। मैं भी इसी तरह से सिलाई डालूंगी और आपको बताती हूँ किस तरह से बड़े ही ईजी तरीके से ये जो हमारी जेब प्रिपेयर हो चुकी है। इस तरह से आप देख सकते हैं बड़े ही ईजी तरीके से हमारी जेब जो रेडी हो चुकी है और इसमें मोबाइल जो है बिल्कुल इजी तरीके से आ जाएगा क्योंकि इसकी जो है सात इंच तैयार चौदह इंच आ गई है लेंथ। अब यहाँ से हमारा कपड़ा इस तरह से उठे नहीं तो हमने इसमें जो है एक और सिलाई जो है यहाँ से इस तरह से मारनी है ताकि हमारा कपड़ा अच्छे से बैठा रहे और एक सिलाई जो हम यहाँ नीचे भी डाल सकते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर ऊपर से जो है इस तरह से सी के शेप में इस तरह से इसमें सिलाई डालनी है। ओके, इस तरह से आप देख सकते हैं ये वाली सिलाई लगानी बहुत ज़रूरी है क्योंकि इससे हमारा कपड़ा ऊपर को इस तरह से जब हम सलवार डालेंगे तो वो हमारा कपड़ा ऊपर को उठेगा नहीं, बिल्कुल इजी तरीके से स्ट्रेट रहेगा। और चुन्नट भी हमारी यहाँ पर डलेगी, यहाँ तक चुन्नट डलेगी तो भी ये हमारा कपड़ा इधर उधर को नहीं घूमेगा। और बहुत ही ये देखिए कितनी सुंदर इसकी पॉकेट बन गई है। आप भी बहुत ईजी तरीके से बना सकते हैं इसमें। और इसमें कहीं यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी कोई यहाँ पर ये देखिए बिल्कुल फिनिशिंग बड़ी अच्छे तरीके से हुई है। ये देखिए जैसे हम गले में कपड़ा ऐड करते हैं, कपड़े का कपड़ा ऐड करते हैं, सेम उसी तरह मैंने इसमें कपड़ा आपको इजी तरीके से ऐड करना बताया है। आपको यह वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि मैं आपको इससे भी और अच्छी वीडियो शेयर कर सकूँ। Thank you.